Fresh pizza dough अब कोई भी बना सकता है, कुछ भी नहीं चाहिए, मशीन भी नहीं चाहिए, कोई भी स्पेशल इक्विपमेंट भी नहीं चाहिए। हाँ, आप यूज़ कर सकते हो काम को आसान करने के लिए, लेकिन अगर आप स्टार्ट कर रहे हो, आपका पैसे नहीं हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप tttea का पिज़्ज़ा फ्लावर ले सकते हो। ये देखो, ये कप है, हम इससे पे जितना, हम स्केलर का भी यूज़ नहीं कर रहे, हम जितना इसमें फ्लावर आ जाएगा बस उसी से, ये देखो, ये, ये हमारा tttea का पिज़्ज़ा फ्लावर है, ठीक है, ये इतना कप है, ठीक है। तो क्या सीन क्या होता है, वैसे तो हम नाप के देते हैं, ठीक है, कि 100 ग्राम्स के अंदर 15 ग्राम वाटर डालना है, 5 ग्राम ऑयल डालना है, ऐसे नाप के देते हैं। लेकिन फ़िलहाल हम कुछ भी नाप नहीं रहे, मैं आपको दिखा रहा हूँ, आपके पास कुछ भी ना हो, स्केलर भी ना हो, स्केलर समझते हो, जिसके अंदर वेट करा जाता है, जो बाज़ार में लोगों के पास होता है, जिसमें सामान तोल के देते हैं, ठीक है। और एक मशीन होती है, वो मैं आपको अगली वीडियो में दिखाऊंगा, हम अगली वीडियो में उससे बनाएंगे, ठीक है। उसमें क्या है, स्पाइरल लगा होता है, मशीन होती है, ये जैसे बाउल है, बाउल होता है, उसमें डाला, पानी डाला, घुमा दिया, कुछ भी नहीं करना भाई साहब, कुछ भी नहीं। इसमें थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन ज़्यादा नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये रहा हमारा फ्लावर, इसको बाउल में डाल देंगे। और ये रहा वाटर। वाटर अब कितना डालना है, देखो स्केलर होता तो 50 ग्राम वाटर उसमें तोल के न कर देते, लेकिन लोग क्या समझते हैं, जब हम 50 ग्राम बोलते हैं, 100 ग्राम, अ, फ्लावर और 50 ग्राम वाटर, तो समझते हैं कि आधा पानी। आधा पानी नहीं होता, 50 एम एल, 50 ग्राम्स और आधे में फ़र्क होता है। पानी का वजन अलग होता है, फ्लावर का वजन अलग होता है, मतलब इनके वजन में डिफरेंस होता है। तो जब तोलते हैं तो सही आता है, लेकिन जब इस हिसाब से डालते हैं कि उतना डाला था आधा पानी डाल दो तो प्रॉब्लम हो जाती है। तो अभी हमने थोड़ा सा वाटर डालेंगे, थोड़ा सा ही डालेंगे, ठीक है ना, आप अंदाजे से। हमने बेसिकली इसको सूखा सूखा रखना है, ज़्यादा गीला नहीं करना। जैसे हम घर का आटा नहीं गूंदते, अगर आपने गूंदा हो तो आपको पता होगा, वैसे मतलब बनाना है इसे। तो अभी मैं जिस हिसाब से मुझे वाटर चाहिए रहेगा मैं उस हिसाब से डाल दूँगा। तो ये क्या है, इसमें आपको कोई यीस्ट नहीं डालना, कुछ भी नहीं डालना यार, कुछ भी नहीं डालना। ये बिना यीस्ट, शुगर, फलाना ढिंकना कुछ भी नहीं, रेडी टू मेक। भाई साहब आपने फ्लावर ले लिया, पिज़्ज़ा का काम शुरू, वो भी फ्रेश डो से। अब अगर आपको अपने बिजनेस में डिफ्रेंशिएट करना है कि यार मैं तो ना डिफरेंट फ्रेश डो से पिज़्ज़ा बनाता हूँ, आजकल बहुत लोग कहते हैं, तो यार सारे ही बनाते हैं, आप भी बना सकते हो, इसमें डिफरेंट क्या है, कोई डिफरेंट क्या कर रहा है, कुछ भी नहीं। तो मैं देखो, मैं हाथ का भी ज़्यादा यूज़ नहीं कर रहा क्योंकि हाथ गंदे हो जाते हैं। तो फ़िलहाल तक हम सिर्फ स्पैचुला से ही हिलाते रहेंगे जब तक कि ये उतना सॉफ्ट ना हो जाए, जितना डो ना बन जाए, मतलब इसका। ये देखो,
It's
ठीक है, थोड़ा हल्का सा पानी और डालेंगे।
Okay. So the
ठीक है, अब ये काफ़ी सूखा सूखा हो चुका है तो मैं स्पैचुला हटा देता हूँ। अब मैं जैसे इसको ऐसे गूंदते हैं आटे को, वैसे गूंद लूँगा। अभी भी मेरे से थोड़ा सा पानी ज़्यादा डल गया क्योंकि मुझे आदत है मशीन में बनाने की, उसमें जैसे जैसे गूंदते रहेंगे ना तो सॉफ्ट हो जाता है फ्लावर, पानी मतलब पता लगता है कि ये पानी ज़्यादा डल गया है, पहले नहीं पता लगता। तो हल्का फुल्का तो कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन कई लोग बहुत ज़्यादा डाल देते हैं, वहाँ प्रॉब्लम आ जाती है। तो अभी तो हम इस पर तेल भी डाल देंगे। तो वैसे तो फाइव ग्राम ऑयल डालते हैं हंड्रेड एम एल के अंदर, तो ये मैं थोड़ा सा ऑयल डाल लेता हूँ ताकि इसकी जो चिपकन है, जैसे मेरे हाथों में लग रहा है, वो ख़त्म हो जाए। ठीक है, तो ये हमारा मोटा मोटा आटा गूंद के तैयार है। लेकिन अब मेन स्टेप आता है। अब मशीन में तो बहुत तेज़ चलती है तो ये ऑटोमेटिकली सॉफ्ट हो जाता है, सॉफ्ट कर देती है इसे। लेकिन अब हमने हाथ से गूंदा है, ठीक है, थोड़ा सा फ़र्क तो आएगा ही, लेकिन उसका हल भी है। अब इसको ऐसे ज़ोर ज़ोर से पटकेंगे, ठीक है, अब अपनी शेल्फ पे पटकेंगे। अब ये अगर आपको लगे कि थोड़ा ज़्यादा चिपचिपा हो चुका है तो आप इसमें हल्का सा फ्लावर भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे मैंने इसमें हल्का सा और फ्लावर ऐड कर लिया है, तो अब ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा, तो ये सूखा सूखा हो गया। मोटा मोटा आप समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि ये जो पिज़्ज़ा फ्लावर है इसके अंदर कोई चीज़ तो ऐड है नहीं, तो आपको बस ये चीज़ें ध्यान रखनी है कि थोड़ा सूखा रहे, गीला गीला नहीं करना, क्योंकि कंप्लेंट आती है बहुत सारे लोगों की, कहते हैं कि हमारा गीला हो गया, हमारा बना नहीं। तो वो इसी कारण होता है उनको, अब उनके पास स्केलर नहीं होते कईयों के पास, कई लोग सब समझते नहीं है कि पानी कितना डालना है, थोड़ी सी कन्फ्यूजन हो जाती है। बहुत सारे लोगों का तो बन जाता है, फिर भी पाँच दस परसेंट लोग ऐसे होते हैं जिनका बनता नहीं। अगर आप मशीन से बनाना चाहते हो तो मशीन भी आपको महंगी लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। तीन से चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये की मशीन आती है, वो मैं अगली वीडियो में दिखाऊंगा आपको मशीन, जब हम मशीन में ये आटा गूंद के देखेंगे, ठीक है। उसमें हम देखेंगे कि इसका टेक्सचर क्या रहता है। अभी फ़िलहाल आप इसका टेक्सचर चेक करो, ये देखो। अभी करना क्या है, ये जो फ्लावर है ये ऐसे रख देना है, ये अपने साइज़ में डबल हो जाएगा मात्र दो घंटे के अंदर। वो दो घंटे भी ज़्यादा बोल रहा हूँ, गर्मियाँ चल रही हैं, गर्मियों में एक से डेढ़ घंटे में ही आप देखना ये फूल के रेडी हो जाएगा। तो आप इसको फ्रेश बना सकते हो, ठीक है। सीधा आप इसमें अपना साइज़ दो, ठीक है, इसके ऊपर सॉस लगाओ और अपनी टॉपिंग्स डाल के बेक कर दो हाईएस्ट टेम्परेचर पे। आपके पास कोई भी ओवन हो उसमें आप हाईएस्ट टेम्परेचर पे, मतलब तीन सौ डिग्री हो, साढ़े तीन सौ डिग्री हो, मतलब वो टेस्ट करना है कि कितने में आपका ओवन कितनी डिग्री पे कितने मिनट में पक्के तैयार हो जाता है, बस अगली बार से उसी में तैयार करो। तो ये था इसकी science. T T T pizza flour से आप बिना किसी नॉलेज के, बिना किसी चीज़ के आप बना सकते हो। अब ये होता किसके लिए है? ये मेन होटल्स के लिए होता है। आपका रेस्टोरेंट है, होटल है, कुछ भी घर में बनाना चाहते हो, perfect T T T pizza flour perfect, nothing else, you don't need anything else, just need T T T flour, ठीक है। बना के देखो, आपका पिज़्ज़ा डोमिनोज से भी अच्छा बनेगा। Trust me, this is the best pizza flour you can find in the whole market. कहीं भी जाओ इससे बेटर पिज़्ज़ा फ्लावर नहीं मिलेगा, ठीक है। आसान है, क्विक है, किसी को दे सकते हो, फ्रेंचाइज सिस्टम बना सकते हो, एसओपी बना सकते हो इसकी। नीचे लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप पिज़्ज़ा फ्लावर लें, ऑर्डर करें, बना के देखें, खुश रहें, आबाद रहें। जय हिंद, वंदे मातरम।